नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। जम्मू-कश्मीर स्पेशल में आपका स्वागत है। अयोध्या में प्रभु राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह संपन्न हो गया है। इसका इंतजार लोग लंबे समय से कर रहे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रभु श्री राम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में हिस्सा लिया। आज के दिन देश के अलग अलग मंदिरों में जबरदस्त तरीके से पूजा पाठ का आयोजन किया जा रहा है। जम्मू-कश्मीर के श्रीनगर में भी राम भक्त अपने आराध्य के स्वागत के जश्न में डूबे हुए दिखाई दे रहे थे। इस दौरान पूरे घाटी में राममय का गूंज साफ तौर पर सुनाई दे रहा था। इस अवसर पर श्रीनगर के ऐतिहासिक शंकराचार्य मंदिर में विशेष पूजा हुई। इस दौरान भक्तों की भीड़ भी वहां देखने को मिली। भक्त पूरी तरीके से राम भक्ति में लीन थे। पूजा करने के लिए यहां आए लोगों ने भगवान के दर्शन कर सुख शांति की प्रार्थना की। इस दौरान भंडारे का भी आयोजन किया गया था। सुनिए लोगों ने क्या कुछ कहा।
मेरा नाम विदु शर्मा है और मैं कश्मीर में अट्ठानवे से यहाँ पे महाशिवरात्रि, शंकराचार्य जयंती और ये आए राम जी का कर रहे हैं। और कश्मीर जैसी धरती और कश्मीर जैसे लोगों का प्रेम भाईचारा मैंने दुनिया में कहीं नहीं देखा। जब मैं अट्ठानवे में आया तो पहले फंक्शन शिवरात्रि का शुरू करने लगे। कुछ लोग मेरे को कहने लगे कश्मीर में मिलिटेंसी है। मैंने उनको एक ही बात कहा, कश्मीर में मिलिटेंसी है, क्राइम नहीं है। और जितना प्रेम भाईचारा जहाँ इतना कहीं नहीं है। और उस टाइम भी कभी हमें जरूरत पड़ती थी, हर कश्मीरी कहता है शर्मा जी हमारे सर सिलेंडर चाहिए, क्या चाहिए, सब कुछ हमें प्रोवाइड करते थे।
तो आज की जो पूजा हो रही है खुसूसी, इसके बारे में?
आज की पूजा है कि हमने रखा है पूरे विश्व की शांति के लिए, खासकर कश्मीर के लिए शांति रहे और प्रेम बढ़े और लोगों का उत्साह और लोगों के अंदर जागृति आए, गलत रास्तों से भटकना छोड़ दे और सीधे रास्ते पे आ जाए।
अपने राम मंदिर को भी इनाग्रेट किया जा रहा है।
आज राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा बारह उनतीस पे, बारह बज के उनतीस मिनट पे, उसी के ये यहाँ पे प्रोग्राम रखा हुआ है।
किस तरह की दुआ की जाएगी हर किसी के लिए?
हमने तो पूरे विश्व की दुआ के लिए कर रहे हैं। किसी भी अंदर कहीं भी कोई चींटी जानवर परिंदा किसी की ना डेथ हो। जब हम टीवी पे देखते हैं वहां इतने उस कंट्री में इतने मर गए थे, हमारा दिल अंदर से रोता है कि इंसानियत मर रही है। इनको भी ये होश नहीं आई कि हम भी एक इंसान हैं।
किस तरह आज उत्साह है, टूरिस्ट भी आ रहे हैं, लोग।
टूरिस्ट इधर जहां दुनिया के अंदर बहुत उत्साह है, कश्मीर के अंदर आप जहां देखिए आज इस राम मंदिर के अंदर पूरे भारत से लोग आए, कहीं से कोई कहां से कोई कहां से, और ये आप देख ही रहे हैं कश्मीर के अंदर ऐसा दिख रहा है आपको।
So basically, what do you want to know about that? You want my opinion on that?
Ji ji yes.
Well, uh, see, uh, in Right now, what is going around, like, you know, there is a huge debate around uh, among the Shankaracharyas, four Shankaracharyas, and the political aspect. So, but uh, being a human, I'll say it's a good initiative. And uh, people, every people in India should know about our culture, our history, and our mythology as well. So yes, as a Indian, I'm very happy. Thank you.
So the big major inauguration is also going on in a Ram Mandir. You also pray for that?
Yes. Yeah, yeah, that definitely. I pray for that, and I'm talking about that only, that uh, it's a good initiative. Uh, and uh, as an Indian, I'll say, not as a Hindu, uh, you know, ki, like as I said, it should be well known to our people, our culture, and world should know about the, our, uh, uh, the yeah, our religion and uh, what uh, our belongingness, I'll say that uh, it, it is a really a good initiative by our government.
Uh, I pray that uh, may Lord Shiva grant us with uh, more um, more aspects of um, um, more aspects of freedom and uh, the ability to actually to think more and uh, to to thank every blessings that come into our life and to show more blessings and gratitude.
Now, today the Ram, today in country, major event is going on in shape of the inauguration of Ram Mandir, uh, inaugurated by Prime Minister of India.
Yes.
What's your thoughts about that Ram Mandir being inaugurated today?
Uh, it is def- it is definitely definitely something very big because uh, we have never experienced this before. So it, it is truly uh, very empowering to see this and uh, standing uh, among uh, all races and culture. You know, it is so special, so empowering for us. In and in it is uh, conducted in such a manner that is so peaceful.
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।